अष्टावक्र की कहानी तो आप सबने जानी है, सुनी है। फिर भी संक्षेप में दोहरा दूँ कि जब वे माँ के गर्भ में थे, उनके पिता जो कि बड़े विद्वान पंडित थे, उन्होंने कोई बात कही ब्रह्म के बारे में। तो माँ के पेट से ही उस छोटे बच्चे ने कहा कि नहीं, यह बात गलत है। बाप को बहुत गुस्सा आ गया। अभी पैदा भी नहीं हुआ लड़का और अभी से विरोध शुरू। बाप बेटे का तो अक्सर विरोध होता ही है, मगर जन्म के पहले ही वो कह रहा गलत। उन्होंने अभिशाप दिया कि तेरा शरीर आठ जगह से आड़ा तिरछा हो जाए। अभिशाप। विद्वान आदमी और अभिशाप ना दे ऐसा हो नहीं सकता। ज्ञान तो बहुत होता है बुद्धि में, हृदय में दुर्भावना ही होती है। अष्टावक्र का जन्म हुआ, आठ जगह से अंग आड़े तिरछे थे, इसलिए उनका नाम ही पड़ गया अष्टावक्र। आठ जगह से वक्र हैं, तिरछे तिरछे, हाथ तिरछे, पैर तिरछे, कमर तिरछी, गर्दन तिरछी, आँखें तिरछी, सब कुछ आड़ा तिरछा था। और ये आठ अंग आड़े तिरछे होने का अभिशाप बाप ने इसलिए दिया था क्योंकि बड़ी प्राचीन धारणा है योग की कि आठ अंग हैं योग के, अष्टांग योग। उसके लिए शरीर का स्वस्थ होना, सुडौल होना आवश्यक है, तभी कोई उनको साध सकता है। तो आठ अंग तिरछे करने का जो अभिशाप था वो इसलिए था कि अब ये कभी कोई योग कर ही ना सकेगा, कभी परमात्मा को जान ही ना सकेगा। भारी गुस्से में अभिशाप दिया गया था। वो लड़का तो आड़ा तिरछा पैदा हुआ, लेकिन अद्भुत था। चेतना जैसी उसकी सीधी सरल और निर्मल थी, वह अद्वितीय थी। और बीच की घटनाओं का तो वर्णन नहीं है। फिर जिक्र आता है जब यह बच्चा बारह साल का हो गया, उसके पिता राज दरबार में गए हैं। जनक को बड़ी रुचि थी ब्रह्म के बारे में जानने की, अक्सर विद्वान पंडितों की सभा बुलाता था और परमात्मा के बारे में सबके सिद्धांत सुनता था। बड़ा वाद विवाद होता था, चिंतन मनन होता था, सब अपने अपने सिद्धांतों को सिद्ध करने की कोशिश करते थे कि ये सही है।
जनक को वाकई में जिज्ञासा थी, वह जानना चाहता था। लेकिन उस दिन काफ़ी देर हो गई, पिता वापस लौटे नहीं। तो अष्टावक्र की माँ ने कहा कि बेटा तू जा, क्योंकि दोपहर का खाना बना चुकी हूँ, ठंडा हुआ जा रहा है, तेरे पिता अभी तक लौटे नहीं, सुबह के गए हैं। वहाँ तो लंबा वाद विवाद चलता रहता है तो उनको उठा ला। तो अष्टावक्र पहुँचा। पहली बार राज दरबार में सारे पंडितों की सभा बैठी हुई थी, वे सब देख के हंसे इस आड़े तिरछे लड़के को। ऐसी चाल कभी देखा ना थी, एक पैर छोटा, एक पैर लंबा, एक हाथ लंबा, एक छोटा, सब तरह से। इसको हम कहते हैं ना ऊट पटांग, ऊँट की तरह। सब देख के हंसे और उनकी हँसी देखकर अष्टावक्र भी ज़ोर से हंसा, उनसे भी ज़्यादा ज़ोर से हंसा। राजा जनक ने पूछा कि बेटा, ये लोग क्यों हंसे, ये तो मुझे पता है, मगर तुम क्यों हंसे? उसने कहा, मैं आपके ऊपर हंसा हूँ कि मेरे पिताजी तो बताते थे आपको ब्रह्म जिज्ञासा है, आत्मा के बारे में, परमात्मा के बारे में जानना चाहते हैं। इन चम्हारों को यहाँ क्यों बुलाया है? ये क्या आपको ब्रह्म के बारे में बताएँगे? जिनको सिर्फ़ चमड़ी दिखाई देती है, वे चम्हार हैं। अष्टावक्र का मेरी परिभाषा ऐसी है, जिसको सिर्फ़ कपड़े दिखाई देते हैं वो दर्जी होगा, उसकी नज़र वहीं अटक जाती है। माना कि मेरी हड्डियाँ तिरछी हैं, चमड़ी तिरछी है, क्या इससे मेरी आत्मा तिरछी हो गई है? ये लोग आत्मा की बातें बताने बैठे हैं, इनको तो आत्मा नज़र ही नहीं आती। अष्टावक्र ने कहा, राजन आप खुद सोचिए, एक नदी अगर आड़ी तिरछी जा रही है, कभी बाएँ मुड़ती कभी दाएँ मुड़ती, कहीं जलप्रपात बनाती, क्या उसका पानी तिरछा हो जाएगा? नदी के बहने का मार्ग तिरछा हो सकता है, पानी थोड़ी तिरछा होता है। ठीक ऐसे ही हमारे भीतर जो चेतना है वो शरीर के रंग ढंग से, आकृति से प्रभावित नहीं होती। इन पंडितों को इतनी सी बात भी नहीं मालूम। यह देखकर मैं हंसा। अष्टावक्र का भगाओ इनको, कहाँ से बुला लिया, ये क्या तुम्हें बताएँगे आत्मा परमात्मा के बारे में? मैं तो अपने पिताजी को बुलाने आया हूँ कि घर में रोटी बन गई, ठंडी हो रही, माँ ने भेजा है। लेकिन मैं चकित हुआ, आप इन लोगों से क्या खाक सीखेंगे?
जनक को भी बात तो समझ में आ गई, चोट कर गई हृदय पर। उन सब पंडितों को विदा किया। ज़िंदगी भर हो गई इनकी बकवास सुनते सुनते सुनते, कभी कुछ हासिल नहीं हुआ। इस लड़के की बात में सच्चाई नज़र आई। सत्य की चोट गहरी पड़ती है। सामने वाला अगर सत्य को जानने का वास्तविक जिज्ञासु हो तो वही बात किसी को कड़वी भी लग सकती है अगर वह जिज्ञासु नहीं है। जनक वास्तव में जिज्ञासु थे। उन्होंने पंडित विद्वानों को विदा किया, उस बारह वर्ष के किशोर को अपने राज सिंहासन पर बिठाला, स्वयं नीचे बैठे शिष्य भाव से और पूछा, क्या मुझे उपदेश दें? ये जीवन क्या है? जीवन में दुख क्यों है? मृत्यु क्या है? ये जीवन मृत्यु किस लिए है? इनका लक्ष्य क्या है? ज्ञान क्या है? दुख से मुक्ति कैसे हो? उन्होंने अपनी जिज्ञासाएँ रखी और अष्टावक्र ने बड़े सीधे सरल वचन कहे। चूँकि जनक अपने राजा का अहंकार छोड़कर, अपनी उम्र का भी अहंकार छोड़कर इस छोटे बच्चे के शिष्य बन के बैठे थे सीखने के लिए अपना हृदय खोलकर, अष्टावक्र की बात सीधे हृदयंगम होती चली गई। अष्टावक्र ने जो कहा, तुरंत ही उन्हें वह एहसास भी हो गया। उन्होंने ये नहीं पूछा कैसे, क्यों, विधि की भी कोई बात न पूछी कि आप जो कह रहे हैं ठीक, मैं इसको कैसे जानूं। नहीं, कोई तरकीब, कोई विधि विधान, कोई क्रियाकांड की बात ही नहीं उठी। अष्टावक्र ने वहाँ कहा और यहाँ जनक ने वैसा ही रियलाइजेशन, साक्षात्कार कर लिया। इसलिए ओशो ने अष्टावक्र जनक संवाद को महागीता नाम दिया है। यह भी विचारणीय है। श्रीमद् भागवत गीता हम सब जानते हैं, भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच घटा हुआ संवाद है। उसको संवाद कहना ठीक नहीं, उसमें विवाद ही विवाद है। कृष्ण जो कुछ भी कहते हैं अर्जुन उससे संतुष्ट नहीं होता, वो काउंटर क्वेश्चन, प्रति प्रश्न पैदा करता है। फिर एक नए अध्याय की शुरुआत होती है, फिर कृष्ण दूसरे ढंग से समझाते हैं, मगर अर्जुन को तसल्ली नहीं होती, वो सवाल पर सवाल किए जाता है। फिर एक नया अध्याय, फिर एक नया अध्याय, कुछ और तरीके से, किसी और एंगल से कृष्ण समझाने की कोशिश करते हैं। अर्जुन को बात समझ में नहीं आती।
अठारह अध्याय लंबी चलती है गीता। उलझाव ही उलझाव है। कृष्ण के हर तर्क को अर्जुन काट देता है, फिर सवाल खड़ा कर देता है। उसकी स्थिति हम समझ सकते हैं, उसकी भूल चूक भी नहीं। पहली बात तो वो कोई सत्य का जिज्ञासु, आत्मा का खोजी नहीं है। उसके जीवन में ना तो पहले और ना बाद में कभी ऐसी कोई जिज्ञासा पैदा हुई। और गीता जिन क्षणों में घटी, वो भी कोई जिज्ञासा की वजह से नहीं, उसने कोई सवाल नहीं पूछा था, वह तो डिप्रेशन में जा रहा था। और उसने धनुष बाण रख दिए नीचे और कहा कि मैं युद्ध नहीं लड़ूँगा। उसने तो घोषणा की थी कि युद्ध नहीं लड़ूँगा, उसने कोई सवाल नहीं पूछा था। कृष्ण अपनी तरफ़ से उत्तर देने लगे। अब बड़ी मुश्किल, जहाँ प्रश्न ही नहीं पूछा गया है वहाँ उत्तर ग्रहण नहीं किया जा सकता, लगभग असंभव। उसने सवाल पूछा ही नहीं, वो इस योग्य नहीं मानता कृष्ण को कि इनसे कुछ पूछ सकूँगा। अगर वो गुरु समझता तो उन्हें सारथी बना के ना बिठालता रथ पर। सारथी का मतलब आज की भाषा में आप समझते हैं, ड्राइवर। उसके भीतर कोई शिष्य भाव नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा सखा भाव है। एक मित्र के रूप में उसने इनवाइट किया था कृष्ण को युद्ध के लिए, वो साथ आए हैं अपनी दोस्ती निभाने के लिए। ये गुरु हो सकते हैं ऐसा तो उसने कभी सोचा ही नहीं था। कृष्ण उत्तर दिए जाते हैं, दिए जाते हैं, लेकिन वो बिल्कुल ग्रहणशील अवस्था में नहीं है, कुछ भी उसके भीतर नहीं पहुँच पाता। तो वाद विवाद बहुत है, तर्क वितर्क बहुत है गीता में, संवाद नहीं है। अष्टावक्र जनक के बीच में जो घटा वो वास्तव में संवाद था, रियल कम्युनिकेशन। यहाँ बात कही गई और तुरंत वहाँ वैसा ही अनुभव घटित हो गया। शायद ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, शायद ऐसा कभी बाद में भी ना हो। इसलिए गीता की तुलना में ओशो ने जो नामकरण किया है महागीता, वो बिल्कुल ठीक है, अद्भुत है यह शास्त्र, लेकिन फिर भी प्रचलित नहीं है, क्योंकि अर्जुन को समझाने के लिए एक औसत बुद्धि वाले आदमी को, जिसकी अध्यात्म में कोई रुचि नहीं है, एबीसीडी का जिसे ज्ञान नहीं है, उसको समझाने के लिए कृष्ण को बहुत नीचे उतरना पड़ता है अपने स्तर से, तब जाके कुछ शायद बात बन पाए, तब भी बनती नहीं।
लेकिन जनक सच्चे मुमुक्षु हैं। अष्टावक्र को अपने तल से नीचे नहीं उतरना पड़ता। वो जिस तल पर हैं, उसी तल से कहते हैं। ऐसा समझो एक यूनिवर्सिटी के मैथमेटिक्स के प्रोफेसर को हम प्राइमरी स्कूल में ले आए, वो कहें कि इन बच्चों को गणित समझाओ। वो जो हायर मैथमेटिक्स का प्रोफेसर है, उसको इन बच्चों का ख्याल रखते हुए ऐसी भाषा में बोलना पड़ेगा जो ये समझ सकें। वो अपने स्तर से नहीं बोल सकता। वो प्राइमरी स्कूल के बच्चे कैसे समझेंगे? इनके लेवल की बात करनी पड़ेगी। तो कृष्ण जो कह रहे हैं वो करीब करीब ऐसी ही घटना है कि यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को हम प्राइमरी स्कूल में ले आए और बच्चे जो पूछेंगे वो प्रश्न भी निश्चित रूप से बचकाने होंगे और उनका उत्तर कोई बहुत समझदारी पूर्ण नहीं हो सकता, अन्यथा उनको पल्ले नहीं पड़ेगा। अष्टावक्र जनक के बीच में कुछ गहरी बातचीत हुई। एक तल के व्यक्ति थे। ऐसा समझो कि बस जनक की नींद पूरी हो चुकी है, आध्यात्मिक मूर्छा टूटने के करीब है, जागरण घटित होने को ही है, और अष्टावक्र ने जरा सी आवाज दी और वे जाग गए। अर्जुन अभी बहुत गहरी मोह निद्रा में है, अभी जगाने का कोई उपाय शायद काम ना आए। इसको तो जोर से हिलाना डुलाना पड़ेगा, मुंह पे ठंडा पानी मारना पड़ेगा, शोरगुल करना पड़ेगा, तब भी शायद वो करवट बदल के फिर सो जाए। अठारह अध्यायों में यही होता है। कृष्ण उसे हिलाते डुलाते हैं, झकझोरते हैं, वो फिर करवट लेके फिर सो जाता है। तो गुरु क्या कहता है यह गुरु पर ही निर्भर नहीं होता, किससे कह रहा है उस पर भी निर्भर होता है, क्योंकि उसी स्तर की बात कही जा सकेगी।